तो चलो बच्चों इस वाले सवाल को देखो। इसमें बेसिकली क्या है कि three uniform sphere, sphere मतलब होता है सॉलिड है, ठीक है ना। तो three uniform solid sphere having mass m and radius a are placed such that they touch each other. Find the magnitude of gravitational force on any one of the sphere due to the other two. मतलब एक स्फीयर ये है, दिस इज द फर्स्ट, एक स्फीयर ये है, दिस इज सेकंड, और एक स्फीयर ये है, दिस इज द थर्ड। अब देखोगे कि इनका सेंट एक दूसरे से टच कर रहे हैं, तो न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन ये कहता है कि न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन जब पढ़े होगे तो न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन ये कहता है कि अगर बच्चों ये स्फीयर है, इस पूरे स्फीयर है, तो इस पूरे स्फीयर को मैं एक पॉइंट मास बना सकता हूँ। अगर इस पूरे स्फीयर का मास एम ऐसे बिखरा हुआ है, ठीक है, ऐसे मास सिर्फ स्फीयर के केस में, जो गोल है भाई, जो गोल बॉडी है, हाँ जो गोल है उसी स्फीयर के, तो ये इसको मैं पॉइंट मास एम बना सकता हूँ। This sphere is equivalent to point, बाकी किसी का नहीं बना सकते, गलत हो जाएगा। तो यहाँ हर एक का मास एम है, radius a है, तो ये जो ये जो स्फीयर है उसका पूरा मास यहाँ मान सकता हूँ स्मॉल एम, और ये जो पूरा मास है उसको मैं यहाँ पे मान सकता हूँ स्मॉल एम, मतलब एम ही लिए इस पूरे का मैं यहाँ पे मान सकता हूँ एम। और ये अगर radius a है तो ये वाली सेपरेशन कितनी हो जाएगी भाई, radius a है तो हाउ मच दिस सेपरेशन, तो ये जो सेपरेशन है, हाँ ये जो सेपरेशन है ये वाली, ये, ये कितना आ जाएगी, टू ए आ जाएगी। तो ये जो सवाल है दैट इक्विवेलेंट टू, ये क्वेश्चन इक्विवेलेंट बन जाएगा कि एक ट्रायंगल के वर्टेक्स पे, एक ट्रायंगल के वर्टेक्स पे ये ऐसे बन जाएगा, एक ट्रायंगल के वर्टेक्स पे ये स्मॉल एम रखा हुआ है और ये भी एम रखा हुआ है और ये भी एम रखा हुआ है, ठीक है, और ये साइड टू ए का ट्रायंगल बन जाएगा क्योंकि टू ए डायमीटर टू टाइम्स हो जाएगा। तो अब एक दूसरे के ऊपर कितना फोर्स लगा रहे हैं, किसी एक पर फोर्स अगर देखोगे, find the force on any one of sphere, तो किसी एक पर फोर्स देखोगे तो चलो मैं इसको टारगेट बना लेता हूँ इसको, तो इस वाले को तुम देखोगे तो इस वाले को भाई सारे अट्रैक्ट करेंगे एक दूसरे को, इस वाले को ये वाला क्या करेगा इधर की डायरेक्शन में अट्रैक्ट करेगा, और इसी स्फीयर को ये वाला स्फीयर इधर की डायरेक्शन में अट्रैक्ट करेगा। तो अब जो रिजल्टेंट आएगा तो जो रिजल्टेंट आएगा वो इन दोनों का ऐसे कुछ आएगा। ये नेट फोर्स इधर सेंटर की तरफ फील करेगा, इसको ऐसे छोड़ दोगे तो सेंटर की तरफ ऐसे जाएगा। तो ये जो नेट फोर्स है, ये एंगल कितना भाई, तो ये एंगल 60 डिग्री है। तो ये जो नेट फोर्स है, इस नेट फोर्स की वैल्यू हमें निकालनी है भाई। तो ये एंगल, अब देखो सबसे पहले नेट फोर्स की वैल्यू तभी निकाल सकते हैं जब इसके और इसके बीच का आपको अट्रैक्शन पता हो। तो इसका नाम रख देता हूँ मैं एफ वन और इसका नाम रख देता हूँ एफ टू। वैसे एफ वन और एफ टू मैग्नीट्यूड में आपस में बराबर होंगे, तो नेट फोर्स कितना आ जाएगा, F one square plus F two square plus two F one F two cos sixty. तो F one F two cos sixty ये जो है वो बेसिकली नेट फोर्स आ जाएगा। तो इस नेट फोर्स की जो वैल्यू, पहले एफ वन की वैल्यू निकालो भाई, तो एफ वन की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी G M square over A का स्क्वायर, और नहीं नहीं टू ए का होल स्क्वायर। तो फाइनली जो आ जाएगा वो G M square is equal to four A square, ये एक फोर्स की वैल्यू है। अब इसको ले जाके इसमें रख दो तो प्रॉब्लम हो जाएगा। तो अगर इसमें रखोगे तो ये जो नेट फोर्स एफ की वैल्यू आ जाएगी, कलर बदल लेता हूँ, बोर हो गए होगे तुम, मुझे पता है तुम बच्चे बहुत ही अच्छे हो। तो ये एफ की value two times F, two times F बराबर है भाई, तो टू एफ स्क्वायर और cos sixty sine thirty one by two, तो वन बाई टू ये सब कुछ अंडर रूट, ठीक है ना, तो मैग्नीट्यूड में बराबर है, तो ये आ जाएगा three F square under root. तो फाइनली थोड़ा सुंदर तरीके से लिखूं तो ये जो आ जाएगा तो ये आ जाएगा एफ रूट थ्री, तो F root three is the net force. तो जो नेट फोर्स आ जाएगा, ये जो नेट फोर्स आ जाएगा और रूट थ्री एफ की वैल्यू पहले ही निकाल चुके हो G M upon four A का स्क्वायर। तो this is the final solution of this problem. तो आई होप कि आपको क्लियर हो गया होगा कि तीन स्पीयर वाले प्रॉब्लम कुछ कैसे करते हैं। कुछ नहीं है, तीनों स्पीयर का पॉइंट मास बना दो और उसके बाद नेट फोर्स किसी एक पे निकाल लो।